नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल में आज मैं आपको बताने वाले यूटूब की एक जबर्जस्त अपडेट आई है जो कि आज से आप अगर वीडियो अपलोड करते थे अप्लिकेशन में यूटूब का जाके यहां क्रॉम ब्राउजर में लेकि और दो चाहिव पहले ब्राइब करने के लिए आपसे आप यहीं से अपना वीडियो अपलोड कर सकते हैं इसे सब टैक्स और टैट्रेफिंच लगा के और publish भी कर सकते हैं तो यह काफी बड़ी update है चलिए आपको दिखाता हूँ स्क्रेन पर और अपना white studio open कर लेते हैं तो मैंने white studio पर click कर दिया और white studio open हो गया है और यहाँ पर देख सकते हैं display हो रहा है you can upload directly from studio तो आपका जो भी वीडियो है अब यहीं से directly आप studio से ही upload कर सकते हैं क्योंकि आज से ही यह feature इसमें add हुआ है तो आप देख सकते हैं जो आपका profile का icon है उसके left side में एक plus का icon दिख रहा होगा उस पे आपको click कर देना है उस पे click करने का बाद से आप directly अपने gallery में enter कर देंगा और वहां से जो भी आपका video है video को select करेंगे और simply upload पे click कर देना है तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे upload करना है मैंने click कर दिया था उसके बाद से gallery में enter कर चुके हैं और यहां से आपको जो भी video upload करना है तो उस video को select कर लेते हैं तो चलिए मैं देख लेता हूँ कौन से video यहां से upload करके छोटा सा देख लेते हैं अभी मैंने इस video को click कर दिया और यह देख सकते हैं यहां पर आग चुका है जो हमारा white studio का option है यहां से अभी आपको दो काम करना है जो कि आप चाहें तो टाइटल यहां से अभी लगा सकते हैं या फिर बाद में भी लगा सकते हैं तो अभी भी लगा लेंगे चले गए एक साथ में दोनों काम और यह application पर देखिए description भी यही से आप लगा सकते हैं उसके बाद से आम नीचे की तरह पा जाते हैं नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद से पूछ रहा है अभी यह जो विडियो आप अप लोड कर रहे हैं या बच्चों के लिए या फिर बड़ों के लिए तो आप yes पे क्लिक करेंगा और बड़े आद्मी के लिए है तो no क्लिक करके और यह देख सकते हैं मैंने no पे क्लिक कर दिया उसके बस से upload पे simply आपको क्लिक कर देना है अभी देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से वीडियो आपका अपलोड हो रहा है और अपलोडिंग 0% से स्टार्ट होगा 100% तक जाता है तो थोड़ा सा आपको वेट करना है वीडियो आपलोड होने है तो बहुत ही बहुत ही बहुतनी फीचर है आपको दो एप्स में इंटर करने का ज़रूद नहीं है एक ही अप्लिकेशन से आप सब कर सकते हैं